आज मैं लेके आई हूँ एक बहुत ही मज़े की Recipe kadhi pakora. ये Recipe बहुत ही मज़े की बनने वाली है, इसे इसलिए पूरा देखिएगा और ध्यान से देखिएगा ताकि आपका भी kadhi pakora बहुत नरम और बहुत मज़े का बने। तो चलिए Recipe शुरू करते हैं। यहाँ मैंने ले लिया एक बाउल दही और एक कप हमने ले लिया बेसन और एक गिलास पानी का। अब ब्लेंडर में हम बेसन को डालेंगे, पानी को डालेंगे, इसे ब्लेंड कर लेंगे थोड़ी सी देर के लिए। उसके बाद हम इसमें डाल देंगे अपनी दही। ये दही याद रहे खट्टी दही है कि कढ़ी को हमने खट्टा बनाना है तो इसीलिए हमें यहाँ पे खट्टी दही लेनी है, नॉर्मल दही नहीं लेनी है। अब यहाँ पे मैं थोड़ी थोड़ी करके दही डाल रही हूँ, आपने भी इसी तरह डालनी है। याद रहे इसको ज़्यादा भरना नहीं है ताकि ये बाहर ना निकले। तो अब यहाँ पे मैंने ले ली है लहसुन, इसमें सिर्फ लहसुन डलेगा और इसको हमने पेस्ट की शक्ल में कर लेना है, यानी ग्रेट टाइप कर लेना है। और अब हमने इस लहसुन को अलग कर लिया और अब एक देगची में मैं ऑयल डालूँगी। ऑयल आपने यहाँ थोड़ा कम ही लेना है क्योंकि तड़के में भी डलता है और ये पकते हुए भी अपना काफ़ी ऑयल निकालती है। तो यहाँ पे मैंने ऑयल डालने के बाद जो लहसुन मैंने ग्रेट किया था वो डाल देंगे और इसको थोड़ी देर के लिए फ्राई करेंगे। अब साथ ही साथ जो है हम इसमें मसाले ऐड करने लगे हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ डाल दी है नमक। क्वांटिटी हर चीज़ की जितनी भी जितनी मैंने डाली है वो मैं नीचे लिख दूँगी। और उसके साथ ही हम इसमें डालेंगे पिसी हुई लाल मिर्च और हल्दी डालेंगे और इसको हम थोड़ी देर के लिए फ्राई करेंगे। तो जब तक ये फ्राई हो रहे हैं, अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो इसको सब्सक्राइब कर लें। वीडियो पसंद आए तो लाइक, कमेंट और शेयर लाजमी कर दिएगा। अब यहाँ पे मैंने डाल दिया है करी पत्ता और अब इसको भी हम फ्राई करेंगे। अब इस मोमेंट में मैं थोड़ा सा पानी डाल रही हूँ ताकि हमारा मसाला जो है वो लगे ना और इसकी भुनाई बहुत अच्छे तरीके से हो जाए। इसकी भुनाई की ये निशानी है कि इसमें ऑयल अलग और आपने जितने मसाले डाले हैं वो अलग हो जाएंगे। तो ये आप देख सकते हैं। अब हम इसमें हमारा जो दही और बेसन का मिक्सचर था वो मैंने डाल दिया है और साथ ही साथ हम इसमें पानी डालेंगे। जितना आपने करी को जितनी देर पकाना आप उस हिसाब से पानी डाल सकते हैं। मैंने यहाँ देगची में पौनी देगची पानी डाल दी थी। अब या आप देख सकते हैं इसका टेक्सचर कुछ इस तरह है, ये कितनी पतली सी है। जब ये पक जाएगी तो ये गाढ़ी हो जाएगी, तो आपने पानी बिल्कुल उस हिसाब से रखना है। यहाँ मेरी कढ़ी जो है को उबाल आ गया है। अब हम इस पॉइंट पे ढक्कन रखेंगे और आंच को मीडियम टू लो कर देंगे। और यहाँ पे मेरी कढ़ी को पकते हुए तीन से चार घंटे हो गए हैं और ये मैंने इसमें से ऑयल सेपरेट कर दिया था ताकि मैं इसे बाद में डालूँ। यहाँ मुझे कढ़ी में हल्दी कम लग रही थी तो मैंने वो डाल दी है। गरम मसाला हम इसमें डालेंगे और साथ ही साथ हम इसमें मेथी डालेंगे।
कस्तूरी मेथी और साथ ही इसमें आप टाटरी डाल दें, ये ऑप्शनल है, अगर आप चाहते हैं तो डाल दें, नहीं चाहते तो ना डालें। और अब आप देख सकते हैं ये कढ़ी कितनी अच्छी लगने लगी है। अब इसको हम आधे घंटे के लिए और पकाएंगे और साथ ही यहाँ मैंने बेसन ले लिया है। अब यहाँ पे पिसी हुई मिर्च, गरम मसाला, कुटी हुई मिर्च, मीठा सोडा, धनिया पाउडर, पिसा हुआ ज़ीरा मैंने लिया है, हल्दी और नमक ले लिया है। यहाँ हमने प्याज ले लिया है। अब इसी बेसन में हम ये सारे मसाले ऐड करेंगे और इसको हम अच्छी तरह मिक्स करेंगे ताकि कोई लम्स ना रहे। बेसन आप बाद में भी देख सकते हैं, अगर आपको कमी लगेगी तो आप बेसन और ऐड कर सकते हैं जब सारी चीज़ें डाल लेंगे। तो अब हम ये बेसन हमारा हो गया है, लेप बन गई है बेसन की। तो अब हम इसमें प्याज और हरी मिर्चें डालेंगे और इसको मिक्स करेंगे। अगर मुझे इस पॉइंट पे कम लगेगा, बेसन पतला लगेगा तो मैं इसमें और डाल दूँगी। तो बेसन का आपने यही टेक्सचर रखना है अपने पकौड़ों के लिए। तो अब आप हम जल्दी से मैंने यहाँ पे पैन में ऑयल डाल लिया है और अब एक एक करके हम पकौड़े फ्राई कर लेंगे। और पकौड़ों को आपने मीडियम टू लो आंच पे ही करना है ताकि जो है हमारे पकौड़े अंदर से कच्चे ना रहें। तो अब यहाँ आप देख सकते हैं एक साइड से हो गए हैं तकरीबन। तो अब मैं इसकी आंच को जो है, ओ सॉरी, इसकी साइड्स को चेंज कर रही हूँ। अब आहिस्ता आहिस्ता करके हम सारे पकौड़े निकालेंगे और अपनी कढ़ी में शामिल कर देंगे। तो ये देखें हमने कढ़ी में पकौड़ों को डाल दिया है। पकौड़ों का कलर आप देख सकते हैं कितना प्यारा गोल्डन ब्राउन कलर है। तो अब इसको मिक्स करेंगे। तो चलिए अब इसका तड़का तैयार करते हैं। यहाँ मैंने प्याज ले लिया है। अब प्याज को हमने गोल्डन ब्राउन सा करना है और जब ये गोल्डन ब्राउन हो जाएगा तो आप इसमें गोल मिर्च भी डाल सकते हैं, वो भी बड़ी प्यारी लगती है। मैंने यहाँ सिर्फ ज़ीरा और प्याज का तड़का तैयार किया है। तो अब इसको हम कढ़ी में डाल देंगे, थोड़ा सा गरम मसाला डालेंगे और साथ ही हम इसमें तड़का डाल देंगे। तो अब हम इसे जल्दी से प्लेट में निकालते हैं। अगर Recipe आपको पसंद आए तो अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ लाजमी शेयर करें और एक बार घर में ज़रूर ट्राई करें, ये बहुत मज़े का बनता है। मिलते हैं तब तक एक नई Recipe के साथ। अल्लाह हाफिज़।